फ्रेंड्स, आज हम लोग कैलकुलेट करने वाले हैं energy in simpleharmonicmotion, जिसके अंदर एक पार्टिकल जो है एक सर्कुलर मोशन कर रहा है और उससे जुड़ा हुआ एक पार्टिकल दूसरा है जो कि उसी के एक एक्सिस के ऊपर ऑक्सीलेटरी मोशन कर रहा है। हमें ये जानना है जो ऑक्सीलेटरी मोशन ये पार्टिकल कर रहा है इसकी एनर्जी क्या है, यानी कि कौन से पॉइंट पे इसकी एनर्जी क्या होगी, मैक्सिमम होगी, मिनिमम होगी। अब देखिए फ्रेंड्स, हमें पता है कि जो सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है वो एक मैकेनिकल सिस्टम होता है और मैकेनिकल सिस्टम में एनर्जी को दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहली है काइनेटिक एनर्जी और दूसरी है पोटेंशियल एनर्जी। अगर हम लोग बात करें एक सिंपल हार्मोनिक मोशन यानी कि ऑक्सीलेशन की, जब भी आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ ऊपर की तरफ डिस्प्लेस करते हैं यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स की अगेंस्ट काम करते हैं, तो हमें पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स है और कंजर्वेटिव फोर्स के अगेंस्ट किया हुआ काम जो है वो पोटेंशियल एनर्जी डेवलप करता है। यानी कि अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ ले गया तो यहाँ पर इसके अंदर बहुत सारी ग्रेविटेशनल एनर्जी जो है स्टोर हो जाएगी, राइट। और वही ग्रेविटेशनल एनर्जी बाद में, अ, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होकर के इसको मोशन कराएगी और फिर इस तरीके से ऑक्सीलेशन होता रहेगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन हो जाएगा, राइट। तो हमें जानना है पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू, और लास्ट में ये भी देखना है कि ये दोनों एनर्जी जो है बराबर निकलती हैं या नहीं, यानी कि मिनिमम और मैक्सिमम एनर्जीज के बारे में, राइट। तो पहले अगर हम लोग बात करें kinetic energy of a body की, तो बहुत सिंपल है कि हमें पता है कि किसी भी बॉडी के अंदर काइनेटिक एनर्जी तब होती है जब उसके अंदर वेलोसिटी हो और कुछ मास हो, राइट। तो वेलोसिटी के लिए तो हमारे पास दो इक्वेशंस पहले से हम लोग निकाल चुके हैं velocity in simpleharmonicmotion। जैसे कि पहली जो है वेलोसिटी इज इक्वल्स टू में ए ओमेगा कोस ओमेगा टी, जो कि है वेलोसिटी और टाइम के बीच की इक्वेशन, राइट। और दूसरी जो हमारे पास इक्वेशन है वो है वी इज इक्वल्स टू में ओमेगा अंडर रूट में ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर, जो कि है वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट के बीच की इक्वेशन, राइट। इन्हीं दोनों तरीके से आप वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको टाइम दिया हुआ हो और वेलोसिटी पूछे तो इस इक्वेशन का यूज़ करना है, और अगर आपको डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ हो तो वेलोसिटी कैलकुलेट करनी तो आप लोग इस इक्वेशन का यूज़ कर सकते हैं, राइट। और हमें पता है कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है kinetic energy is equals to one by two M V square, right. तो जो एम है वो मास ऑफ द पार्टिकल है, इस बी पार्टिकल का जो मास है, और यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो वी है। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट करने हम दोनों ही इक्वेशंस को एक एक बार इस वी में सब्सटीट्यूट करेंगे और जो वैल्यूज निकल के आएंगी वो काइनेटिक एनर्जी की निकल के आएंगी। जैसे कि अगर हम लोग बात करें इस पहली इक्वेशन की, यानी कि वेलोसिटी और टाइम वाली इक्वेशन की बात करें, और जब हम इसको इस वी की जगह सब्सटीट्यूट करेंगे तो वैल्यू निकल के आएगी के ई इज इक्वल्स टू में one by two M A square omega square cos square omega T. यानी कि अगर आपको कोई पर्टिकुलर टाइम दे दे, यानी कि इतने सेकंड पर आप इसकी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकालिए इस ऑब्जेक्ट की, तो आप आराम से इस इक्वेशन की मदद से निकाल सकते हैं, राइट। इसके लिए सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा ये जो दूसरी इक्वेशन है हमारे पास, अ, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट वाली, इसको जब आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो आपके सामने वैल्यू निकल के आएगी के इज इक्वल्स टू में one by two M omega square A square minus Y square. यानी कि अगर आपको कोई पर्टिकुलर डिस्प्लेसमेंट दे दे, यानी कि इस पूरे पाथ में बोले कि इस पाँच मीटर के बाद आप मेरे को काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू कैलकुलेट करके दिखाओ, तो आप इस इक्वेशन का यूज़ करेंगे। तो इन दोनों ही इक्वेशंस की मदद से टाइम और डिस्प्लेसमेंट के लिए दोनों तरीके से आप काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे कि वेलोसिटी में दो इक्वेशन निकली थी, वैसे यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी के अंदर भी दो इक्वेशन निकली है, राइट। अब हमें पता करना है कि इस पूरे पाथ में मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कहाँ थी और मिनिमम काइनेटिक एनर्जी कहाँ थी, तो वो कैसे करेंगे? तो उसके लिए ये जो दूसरी वाली इक्वेशन है इसका आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। कैसे कि देखिए, अगर मान लीजिए कि मैं मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहता हूँ, तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए मैं चाहता हूँ कि इस ए में से अगर मैं ज़ीरो घटा दूँ, मतलब इस वाई की वैल्यू अगर ज़ीरो हो जाए तो ये ऐसे कैसे पूरा का पूरा सिस्टम आ जाएगा मेरे पास, one by two m omega square a square, right. यानी कि वाई is equals to मैं ज़ीरो रखूँगा तो के is equals to में one by two m omega square a square निकल के आएगा। मतलब वाई is equals to में ज़ीरो कहाँ होता है? मीन पोजीशन पे, यानी कि मीन पोजीशन पर काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू सबसे ज़्यादा है। देखिए, अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑक्सीलेशन कर रहा है या simpleharmonicmotion कर रहा है, तो जब वो यहाँ से वापस अपनी मीन पोजीशन पे आएगा तो उस टाइम पर इसके पास सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी रहेगी और उसी एनर्जी की मदद से ये आगे मोशन करेगा। और इसी तरीके से तो, अ, जो हमारा ऑक्सीलेशन है होता रहता है। तो मीन पोजीशन पे इसकी जो मैक्सिमम होगी काइनेटिक एनर्जी, इसका हमें ध्यान रखना है। और वही मिनिमम कहाँ होगी? बहुत सिंपल है, जब इस वाई की जगह मैं ए रख दूंगा, सोचो इस a square minus a square zero हो जाएगा तो ये पूरा मल्टीप्लाई में जीरो हो जाएगा ना, यानी कि इस वाई की जगह जगह में जब ए रख दूंगा तो ये पूरी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू जीरो यानी कि मिनिमम हो जाएगी। और वाई is equals to में ए कहाँ पे होता है? वाई is equals to में ए होता है आपके एक्सट्रीम पॉइंट्स पर, यानी कि यहाँ पर। देखिए, जब भी आप ऑक्सीलेशन देखते हैं तो यहाँ पर जब हमारा ऑब्जेक्ट पहुँचता है तो एक बार के लिए वो पूरी तरीके से रुक जाता है, उसकी जो वेलोसिटी है वो जीरो हो जाती है, राइट। फिर यहाँ से फिर दोबारा रिपीट, रिपीट में दोबारा उस तरफ जाता है, राइट। तो इसका मतलब यहाँ पर एक्सट्रीम पॉइंट्स पर आते आते इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो बिल्कुल लो हो जाती है, बिल्कुल कम हो जाती है, खत्म हो जाती है, राइट। तो इसका मतलब जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो मेन पोजीशन पे होगी और जो मिनिमम काइनेटिक एनर्जी है वो आपकी एक्सट्रीम पॉइंट्स पर होगी। अब यहीं पर अगर हम लोग इसी ऑब्जेक्ट की पोटेंशियल एनर्जी को कैलकुलेट करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं? देखिए, ऑक्सीलेशन में जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ यानी कि डिस्प्लेस करवाते हैं तो उसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगाते हैं। तो पहले तो हमें उस फोर्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। वो फोर्स कितना होगा? उस फोर्स को अगर हम लोग निकालना चाहें तो न्यूटन के सेकंड लॉ से निकाल सकते हैं, एफ is equals to में एम अल्फा। एम जो है वो मास ऑफ the object है और अल्फा जो है वो एक्सेलरेशन ऑफ the object है, क्योंकि एक्सेलरेशन को हम लोगों ने अल्फा के रूप में निकाला था। ए जो होता है वो लीनियर एक्सेलरेशन के लिए होता है, राइट। अब हमें पता है कि जो अल्फा की वैल्यू है, एक्सेलरेशन की वैल्यू है जो हम लोगों ने कैलकुलेट करी थी एक्सेलरेशन वाली वीडियो में, वो थी अल्फा is equals to में minus y omega square, right. तो इसका मतलब ये जो मेरे पास एफ is equals to में एम, एम अल्फा है, इसमें मैं अल्फा की वैल्यू सब्सटीट्यूट करूंगा तो एफ is equals to में minus m y omega square value निकल के आएगी, राइट। तो यानी कि ये वो फोर्स है जिसकी मदद से मैं इस ऑब्जेक्ट को इस मीन पोजीशन से यहाँ पर डिस्प्लेस कर पाया, राइट। और इसी फोर्स की मदद से दोबारा ये ऑब्जेक्ट इस तरफ जाएगा।
तो इसी फोर्स को हम लोग दूसरी भाषा में रेस्टोरिंग फोर्स भी कहते हैं। हालांकि इसको हम लोग आगे बहुत अच्छी तरीके से समझने वाले हैं कैसे काम करता है, क्या क्या होता है, लेकिन यहाँ से हमें एक बेसिक आइडिया मिल गया इस चीज़ का, ठीक है। तो अब करना ये है कि मुझे ये पता करना है ये जो फोर्स मैंने इसके ऊपर किया है, ये यहाँ पर इस फोर्स की वजह से यहाँ पे ये आया है और उसी फोर्स की वजह से ये वापस ये जाएगा, तो इसका मतलब यहाँ पर लाते लाते इस फोर्स की मदद से इसके अंदर कोई ना कोई एनर्जी स्टोर हो गई होगी और उसी एनर्जी को हम लोग पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। देखिए मैं आपसे कहूँगा कि पोटेंशियल एनर्जी का कंसेप्ट के ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप पोटेंशियल एनर्जी के कंसेप्ट को अच्छी तरीके से समझ लें तो आपके लिए बेहतर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर रहेगी और पोटेंशियल एनर्जी को हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, वर्क डन के रूप में। यानी कि मैंने यहाँ से यहाँ तक ऑब्जेक्ट को लेके गया हूँ तो मैंने इसके ऊपर कोई ना कोई वर्क किया होगा, वो वर्क यहाँ पे स्टोर हुआ है एनर्जी के रूप में, ठीक है। तो उस वर्क की वैल्यू मुझे कैलकुलेट करनी पड़ेगी एनर्जी की वैल्यू निकालने के लिए। और वर्क इक्वल्स में क्या होता है, फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट। यानी कि यहाँ पर लिख सकता हूँ मैं जीरो से वाई का इंटीग्रेशन एफ डी वाई। मैंने जीरो से वाई क्यों लिखा है, क्योंकि जीरो से वाई मैंने यहाँ से यहाँ तक इसको डिस्प्लेस किया है, राइट। एफ की वैल्यू अगर मैं इसमें सब्सटीट्यूट करूँ तो माइनस का M Y omega square D Y, ठीक है। हमें पता है कि माइनस का एम ओमेगा स्क्वायर जो है वो कॉन्स्टेंट है, ठीक है। तो इन दोनों को अपन लोग बाहर रख देंगे, तो यानी कि डब्ल्यू इक्वल में माइनस का एम ओमेगा स्क्वायर अंडर, अ, यहाँ पे, अ, जो इंटीग्रेशन है जीरो से वाई वाई डी वाई, ठीक है। और वाई का जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो वाई स्क्वायर अपॉन में टू, यानी कि वैल्यू निकल के आएगी डब्ल्यू इक्वल में one by two M omega square Y square. ये माइनस में है वैल्यू, लेकिन हमें पता है कि ये माइनस में इसलिए है क्योंकि ये सिर्फ अपोजिट डायरेक्शन को दिखा रही है, तो इसका मतलब वर्क का जो मैग्नीट्यूड निकलेगा वो निकलेगा डब्ल्यू इक्वल में one by two M omega square Y square, ठीक है। तो और हमें पता है कि जो वर्क होता है वही पोटेंशियल एनर्जी के रूप में स्टोर होता है, तो पोटेंशियल एनर्जी is equal to में one by two M omega square Y square. तो यहाँ पर ये जो मेरे पास पोटेंशियल एनर्जी निकल के आई है, ये मेरी पोटेंशियल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट के बीच की इक्वेशन निकल के आई है। और वहीं मैं कहूँ कि मैं काइनेटिक एनर्जी की तरह पोटेंशियल एनर्जी और टाइम के बीच में एक रिलेशन निकालना चाहूँ, यानी कि इक्वेशन निकालना चाहूँ, तो कैसे निकाल सकता हूँ? इस y की जगह वैल्यू रख करके, y और y क्या है यहाँ पे, डिस्प्लेसमेंट है, और y की वैल्यू क्या होती है, a sine omega t. Displacement मैं बता चुका हूँ कैसे होती है, आप जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ए साइन ओमेगा टी को जब आप, अ, सब्सटीट्यूट करेंगे तो वैल्यू निकलेगी, अ, पोटेंशियल एनर्जी इक्वल टू one by two M omega square A square sine square omega T. यानी कि ये वाली जो इक्वेशन है ऊपर वाली, ये पोटेंशियल एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट के बीच की इक्वेशन है, और नीचे वाली जो इक्वेशन है वो पोटेंशियल एनर्जी और टाइम के बीच की इक्वेशन है। जैसे कि दो इक्वेशन हम लोगों ने काइनेटिक एनर्जी को लेकर निकाली थी, दो ही इक्वेशन हम लोगों ने पोटेंशियल एनर्जी को लेकर के निकाली थी। और वहीं मैं कहूँ इसकी मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर कहाँ होगी इस पूरे पूरे पाथ के अंदर, तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो बहुत सिंपल है कि अगर मैं इस इक्वेशन में y की जगह अगर मैं a रख दूँ, तो यानी कि ए जो है वो पूरा रेडियस है, हमें पता है पूरा एम्पलीट्यूड है, राइट। तो इसकी जगह जब ए सब्सटीट्यूट करेंगे तो potential energy is equal to one by two M omega square A square value निकल के आएगी। तो इसका मतलब ये जो है वो मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी होगी। और वाई is equal to में ए कहाँ होता है? एक्सट्रीम पॉइंट्स पर। तो एक्सट्रीम पॉइंट्स पर पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू मैक्सिमम होगी। हमें पता है जब भी कोई ऑब्जेक्ट मोशन करता है तो यहाँ पर आकर के एक्सट्रीम पे आकर के एक बार रुक जाता है, और जब यहाँ पर रुक जाता है तो ये अपने अंदर पूरी एनर्जी स्टोर कर लेता है, और उसी एनर्जी को हम लोग पोटेंशियल एनर्जी कहेंगे, और वो मैक्सिमम होती है और उसकी वैल्यू ये होती है। और वहीं मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी कहाँ होगी? जब आप इस वाई की जगह जीरो रख देंगे तो पूरा का पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, यानी कि पी is equals to में जीरो, यानी कि मीन पोजीशन पे वाई is equals to में जीरो, मीन पोजीशन पे पोटेंशियल एनर्जी की जो वैल्यू है वो मिनिमम होगी। अब आप इसे थोड़ा सा चेन बना करके भी समझ सकते हैं कि एक ऑब्जेक्ट आपके सामने ऑक्सीलेशन कर रहा है, तो मैं इस ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ तक लेके गया, तो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो मैक्सिमम है, यानी कि यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो गई, राइट। जब आप इसको रिलीज करेंगे, छोड़ेंगे, तो जब ये यहाँ पे जा रहा होगा तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी है काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी, और मेन पोजीशन पर ये मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, और उस मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी की वजह से ये दोबारा इस तरफ जाएगा, फिर काइनेटिक एनर्जी घटती जाएगी और यहाँ पर आते आते दूसरे एक्सट्रीम पर जो हमारी पोटेंशियल एनर्जी है वो मैक्सिमम हो जाएगी। यानी कि जहाँ पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है वहाँ काइनेटिक एनर्जी जीरो है, और जहाँ काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है वहाँ पोटेंशियल एनर्जी जीरो है। तो इसका मतलब ये दोनों एनर्जी एक दूसरे को कंजर्व रख रही हैं, बराबर हैं, राइट। तो यही कंसेप्ट हमें पढ़ना था कि मैकेनिकल एनर्जी जो है वो कंजर्व रहती है और सिंपल हार्मोनिक मोशन में जो एनर्जी है वो ऑक्सीलेशन करती रहती है, राइट। एक्सट्रीम पर पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम और मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, राइट। तो ये चीज़ हो जाती है energy in simpleharmonicmotion, energy भी इसमें ऑक्सीलेशन करती है। सो फ्रेंड्स, ये हो जाता है energy in simpleharmonicmotion की इक्वेशंस। I hope आपको ये समझ में आई होंगी। इसके बाद भी अगर आपको क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, तो आप पुरानी वीडियोस जाकर के देखिए, जैसे कि डिस्प्लेसमेंट है, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, टाइम पीरियड है और अब ये एनर्जीज है। इन सभी, अ, टर्म्स की मदद से हम लोग एक सिस्टम, यानी कि जैसे स्प्रिंग हो गया, पेंडुलम हो गया, कॉम्प्लेक्स मोशन हो गया, उस सबको आसानी से समझ पाएंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें उसका एक बेस है। सो फ्रेंड्स, I hope आपको ये energy in simpleharmonicmotion समझ में आया होगा। इसके बाद भी कोई क्वेरी आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन के जरिए पूछिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next.